हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके इस अपने यूट्यूब चैनल में, जहां आज आज मैं आपको फिर से एक बार noun की सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराऊंगा। तो कल हम लोगों ने देखा था कि रूल्स ऑफ noun क्या होते हैं। ज़्यादातर मैंने आपको चीज़ें समझाने की कोशिश की थी कि हम singular को कैसे पहचानते हैं उस वीडियो के अंदर और PLURAL क्या को कैसे पहचानते हैं। ठीक है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आप वो वीडियो सबसे पहले देख लें, ताकि आपको पहचान हो सके कि singular क्या होता है, PLURAL क्या होता है। सिंपली मैंने बताया था singular आपका एक वचन और PLURAL आपका बहुवचन, जिसके लिए मैंने आपको एक चार्ट भी दे दिया था। अगर वो आप चार्ट याद रखेंगे तो आपको समझने में आसानी रहेगी। ठीक है, तो आज मैं रूल्स ऑफ noun के ही अंदर पहले इसको मैं आपको टाइप्स के तौर पर समझाऊंगा। जब मैंने टाइप्स आपको पहले वीडियो में बता दिए थे क्या क्या होते हैं, बट वो चीज़ें मैंने आपको ऐसे लिखित में नहीं बताई थी, बोल के ही बताई थी, ताकि आप सिंपली उसको समझ सकें उस टाइम पर, क्योंकि noun का मैं उस उस वीडियो में थोड़ा सा ही पार्ट लेके आप आया था। आज मैं आपको सारे टाइप्स ऑफ noun बताऊंगा, क्योंकि ये रूल भी आपके लिए ज़रूरी है। जब तक आप टाइप्स नहीं पढ़ेंगे तब तक आप रूल भी नहीं समझ पाएंगे। टाइप्स पहले पहले उसका पूरा थ्योरी पार्ट पढ़ लेते हैं, फिर रूल्स पे बढ़ेंगे आगे। कुछ रूल्स मैंने आपको बता दिए थे जिसमें singular और PLURAL की पहचान आप देख लीजिएगा। आज हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ noun. तो सबसे पहला जो हमारा टाइप्स ऑफ noun आता है, टाइप्स ऑफ noun में सबसे पहला जो हमारा आएगा कलेक्टिव noun. ठीक है, कलेक्टिव noun. कलेक्टिव noun होता क्या है? कलेक्टिव noun मीन्स लिखा हुआ है is a group of people और थिंग्स। सिंपल वे में बताया मैंने, ज़्यादा डीपली इसमें जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि सिर्फ एक सिंटेक्स पहचानने के लिए आता है। जो सिंटेक्स में आपको बताऊंगा कि कैसे पहचानते हैं, क्या गलती मिलती है हमारी noun के अंदर। एग्जाम्पल मैं आपको दे दूंगा ताकि आप उसको समझने में आसानी लगे आपको। ठीक है, तो in collective noun means a group of people और थिंग्स, मतलब कि एक से ज़्यादा लोग जहाँ पर आ जाएं। ठीक है, एक ग्रुप आ जाए, समूह आ जाए, झुंड आ जाए, ज़्यादा लोग आ जाएं। ठीक है, एक जैसे एग्जांपल मैंने आपको दिया हुआ है, आर्मी हो गया, ऑडियंस हो गया, फैमिली, फैमिली भाई ये सारी चीज़ें जो है, ग्रुप, फ्लॉक, फ्लॉक होता है आपका झुंड, टीम हो गई, विलेज हो गया, स्कूल हो गया, टीम हो गई। टीम फिर से आ गया, देख लीजिएगा। तो सिंपल से कहने का मतलब ये है कि जहाँ एक से ज़्यादा लोग हों, ठीक है, एक से ज़्यादा लोग, भाई आर्मी किससे मिलके बनेगी? आर्मी तब बनेगी कम से कम उसमें पचास से सौ लोग हों। ठीक, ऑडियंस कैसे बनेगी? ऑडियंस ज़्यादा लोग होने चाहिए। फैमिली, फैमिली बड़ी भी होती छोटी मोटी, बट एक से ज़्यादा लोग जब होते हैं तो वो फैमिली बन जाती है। दो चार लोगों का जब समूह बन जाता है तो वो दो, जैसे मम्मी हो गया, पापा हो गया, भाई हो गया, बहन हो गया, दादा हो गई, दादी हो गई, चाचा चाची, मामा मामी, ये सब आपकी क्या होगी, एक फैमिली बन गई। ग्रुप, ग्रुप आपका सात लोगों का हो गया, आठ लोगों का हो गया, नौ लोगों का हो गया, बारह लोगों का हो गया। तो जब इन सबको एक एक करके मिलाते हैं तो वहाँ पर हमारा क्या मिल जाता है, ग्रुप मिल जाता है। फ्लॉक क्या होता है? फ्लॉक होता है हमारा झुंड। झुंड हम किसको कहते हैं? जैसे बकरियों का कोई झुंड जा रहा है तो भाई झुंड कैसे बनेगा वो, जब तक दस बारह एक ही जगह पे इकट्ठा नहीं होंगी या दस बारह साथ में नहीं चलेंगी तो वो आपका जैसे अलग अलग चल रही हैं, अलग अलग है, ठीक है, तो वो कोई झुंड नहीं कहलाएगा, एक एक पर्सन कह, एक एक चीज़ कहलाएगी वो। ठीक है, तो जहाँ पर ग्रुप बन जाए, एक समूह बन जाए आपका, वो आपका कहलाता है फ्लॉक, ठीक। तो टीम में देखेंगे टीम कैसे बनी भाई, जैसे हमारी इंडियन क्रिकेट है, टीम कैसे बनी है, टीम बनी है हमारी ग्यारह लोग जब मिले, उसमें एक्स्ट्रा रखे हुए हैं, एक्स्ट्रा रखे हुए हैं, कोच रखे हुए हैं, जो सब कुछ रखे, जब सब एक साथ मिल जाता है तो हमारी क्या कहलाती, क्या कहलाती है, इंडियन टीम, ठीक। विलेज हमारा आ गया, विलेज के अंदर गाँव में, गाँव में बहुत सारे जब तक लोग नहीं होंगे तब तक वो पूरा गाँव निकलेगा। जैसे विलेज आपका कोई भी ले लीजिए, ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा लोग होने पर उसको विलेज हो जाता है उसमें, कि जहाँ पर झुंड आ जाए या समूह आ जाए, समझ लीजिए वो आपका कलेक्टिव noun कहलाता है। स्कूल, स्कूल में भी बहुत सारे बच्चे होंगे तभी वो जो है स्कूल बनता है। टीम मैंने आपको बता दिया कि एक से ज़्यादा लोग बन जाए, ग्यारह लोग की टीम होती है, तो एक से ज़्यादा जहाँ पर आ जाए वो आपका क्या कहलाता है, कलेक्टिव noun, ठीक। सिंपल सा आप याद रखिए, in collective noun means a group of people और थिंग्स। कलेक्टिव noun के अंदर एक रूल होता है कि कलेक्टिव noun से, कलेक्टिव noun से हमारा सामूहिक रूप का बोध होता है, तो उसके साथ singular वर्ब का प्रयोग होता है, और यदि वह भिन्न भिन्न व्यक्तियों में विभाजित हो जाता है तो उसके साथ हम PLURAL का यूज़ करते हैं। जैसे हमारा एग्जाम्पल कमेटी आ गई, गवर्नमेंट आ गया, ज्यूरी आ गई, ये आपके कलेक्टिव noun के ही एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल देखेंगे कि the committee were one on this point, तो ये आपका गलत हो गया, ठीक है। तो कमेटी यहाँ पर आप क्या यूज़ करेंगे, singular के लिए यूज़ करेंगे, लेकिन जहाँ पर भिन्न भिन्न जातियाँ आ गए भाई, दिस, जैसे दूसरा एग्जाम्पल दूँ मैं, the committee was divided on the on one point, तो यहाँ क्या आ गया, एक जो है PLURAL टाइप में विभाजित हो जाता है, यहाँ पर वॉज की जगह वर का यूज़ करेंगे, the committee were divided on one point, ठीक। सिंपल आप ये समझिए, जहाँ पर ग्रुप आ जाए, झुंड आ जाए, या एक से ज़्यादा लोग आ जाए, वो आपका कलेक्टिव noun कहलाता है। सिंपल याद रखिए, ठीक। सेकंड जो आप एग्जाम्पल देखेंगे एब्स्ट्रैक्ट noun, जहाँ पर मैंने बताया था आपको, जहाँ पर आपका कोई आइडिया आ जाए, आइडिया आ जाए, आपकी कोई क्वालिटी आ जाए, ठीक है, कोई कॉन्सेप्ट आ जाए, ठीक है, और you simple आपका लिखा हुआ है abstract noun is a quality, मैंने आपको बताया आइडिया और कॉन्सेप्ट, और कह सकते हैं एक्शन को भी हम एब्स्ट्रैक्ट noun के अंदर लेते हैं। You can और you can't preserve with the five senses, मतलब ये लिखा फाइव सेंस आपका क्या होता है पहले ये जान लीजिए। आप उसको फाइव सेंस पहले आपको सी नहीं कर सकते, मतलब देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, जो है स्मेल नहीं कर सकते और सुन नहीं सकते, ठीक। तो ये आपके फाइव सेंसेस कहलाते हैं। जैसे एडवाइस, एडवाइस क्या होती है, आपकी सलाह होती है, ठीक। इस ना इसको ना आप देख सकते हैं, ना छू सकते हैं, ना जो है स्मेल कर सकते हैं, ना टच कर सकते हैं, जो भी है आपका याद कर लीजिए फाइव सेंसेस जो होते हैं, मैंने आपको बताया see, touch, taste, hear, smell, ये आपकी पांच फाइव सेंसेस होते हैं, ठीक।
तो सबसे पहला एडवाइस मैंने बताया, सलाह, जो फाइव सेंस नहीं होता, ठीक, लेकिन ये एक आइडिया होता है, एक कॉन्सेप्ट होता है, ठीक। एंगर, एंगर आपका क्या आ गया, एक्शन आ गया, क्रोध आ गया आपके, इसको भी आप फाइव सेंस नहीं कर सकते, फाइव सेंसेस के थ्रू। बिलीफ आपका विश्वास होता है। डेथ मृत्यु, इसको भी ना कोई देख सकता है, ना छू सकता है, ना ऐसे समझ लीजिए, ना देख सक-, देख सकता है, ना छू सकता है, ना टेस्ट, ना हियर, ना स्मेल, ठीक। डार्कनेस आपका अंधेरा समझ लीजिए, इसको कोई, डार्कनेस क्या है, डार्कनेस आपके अंधेरा हो गया, तो इसमें भी आप ये समझ लीजिए जहाँ पर आपका कोई जो है कॉन्सेप्ट फाइव सेंसेस को ना वो प्रिजर्व करे, वो समझ लीजिए आपका एब्स्ट्रैक्ट noun कहलाता है। होप हो गया आशा, लाइफ आपका जीवन, पीस हो गया आपकी शांति, ठीक। तो एब्स्ट्रैक्ट noun इतना याद रखिए, कोई कॉन्सेप्ट आ गया, कोई आइडिया आ गया, कोई क्वालिटी आ गई, जैसे इसमें सिंपैथी भी लिख सकते थे, क्या सिंपैथी, सिंपैथी, ठीक, टी एच वाई, सिंपैथी होगी आपकी, सहानुभूति होगी, ठीक। तो इस टाइप के जो भी noun होंगे वो आपके क्या कहलाएंगे, एब्स्ट्रैक्ट noun कहलाएंगे। तीसरा जो हमारा आता है कंपाउंड noun. कंपाउंड noun मैंने आपका जैसे डेफिनेशन मैंने आपको सिंपल से दी है, in a simple way you can say made of two और मोर वर्ड्स, ठीक। मैंने आपको पहले ही से, अगर आप मेरा पहला वीडियो देखेंगे तो आपको पूरा वही वीडियो ही है बिल्कुल, बस मैंने आपको सिंपल सा समझा के लिख के आपको पूरा समझाने की कोशिश की है। अगर आप समझेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा और जो है आप नॉलेज लेते रहिए मेरे वीडियोस के थ्रू, तो आपको नॉलेज बढ़ेगी, ठीक है। तो मैंने क्या यहाँ कंपाउंड noun में क्या बताया कि जो दो वर्डों से मिलकर बने वो आपका कंपाउंड noun कहलाता है। जैसे एनी आ गया, एनी वन, ठीक, ब्लैक बोर्ड, ठीक, फादर इन लॉ, ये दो वर्डों से मिलकर बना है। फॉरगेट मी not, भूल भूल मत जाना, ठीक। इन और साइड, होम और मेड, ग्रैंड और father, key and board, sun and light, wheel and chair. तो ये आपकी क्या कहलाती है, कंपाउंड noun कहलाती है। जहाँ पर दो या दो, दो शब्दों से मिलकर जो वर्ड बने वो समझ लीजिए आपका कंपाउंड noun कहलाती है। इतना याद रखिए, बस आप सिंपल याद रखिए कि दो वर्ड से जो मिलकर बने। और बाकी मैंने एग्जाम्पल जो ये जो आप इतने ही याद कर लेंगे तो आपको समझने में आसानी रहेगी। बाकी और एग्जाम्पल मैं आपको बताता रहूँगा। अब वीडियोस मेरी अगर आप देखते रहेंगे तो आपको समझ में ज़्यादा आएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा आता है काउंटेबल noun, मैंने आपको सिंपल सा बताया था काउंटेबल noun. काउंटेबल noun में मैंने ये बताया था कि जिसको हम काउंट कर सकें, जिसको हम सिंपली काउंट कर सकें, या in a countable noun you can count that things and you can be preserve with your five sense. मतलब जिसको आप देख सकें, छू सकें, हियर कर सकें, स्मेल कर सकें, टेस्ट कर सकें, ये आपके क्या कहलाता है, जो है आपके मतलब ये प्रिजर्व फाइव सेंसेस जो होते हैं, इसमें से आपको ये नहीं कि सारे ही लगाने, मतलब इसमें से फाइव सेंसेस में से अगर आपको एक भी आता है, मतलब आप सी कर सकते हैं। जैसे लाइट, प्रकाश को हम देख तो सकते ही हैं कम से कम, कुकी हम खा सकते हैं, बुक हम पढ़ सकते हैं, कैट भी हम देख सकते हैं, डॉग देख सकते हैं, सनसेट, सनसेट देख सकते हैं, ट्रेन देख सकते हैं, मैच देख सकते हैं, सन देख सकते हैं, हाउस को, हाउस में तो हम लोग रहते ही हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि फाइव सेंसेस में से अगर कोई एक भी कॉन्सेप्ट लग रहा है तो समझ लीजिए वो आपका काउंटेबल noun लग रहा है, और जिसको आप काउंट कर सकें, गिनती कर सकें, वो आपकी क्या कहलाएगी, काउंटेबल noun कहलाएगी। ठीक है, तो ये आपके सिंपल से एग्जाम्पल, अगर आप इनको याद रखेंगे तो आपका काउंटेबल noun समझने में आसानी नहीं, नहीं रहेगी, आ, आसानी रहेगी। अगर आप काउंटेबल noun समझना चाहते हैं, सिंपल से जिसको हम काउंट कर सकें, ठीक है, वो हमारा क्या कहलाता है, काउंटेबल noun. नेक्स्ट हम बढ़ेंगे अनकाउंटेबल noun. इन सिंपल में you can not be counted, simple लिखा हुआ, अगर आप इतना भी लिख देंगे तो एग्जामिनर आपको पूरे में पूरे नंबर देगा। ठीक है, तो काउंट करना मतलब ये समझ जिसको हम किसी तरह काउंट ना कर सकें, सॉरी अनकाउंटेबल noun मैंने ये बताया कि जिसको हम काउंट ना कर सकें। ठीक, एयर आप काउंट कर सकते हैं, नहीं कर सकते, राइस को नहीं कर सकते, मिल्क नहीं कर सकते, म्यूजिक नहीं, स्नो नहीं, न्यूज़, वाटर, ये सारी अनकाउंटेबल noun है क्योंकि इसको हम काउंट ही नहीं कर सकते, इसलिए हमारा अनकाउंटेबल noun कहलाता है। ठीक, सिंपल था ये। वर्बल noun, वर्बल noun मैंने आपको बताया, वर्बल noun क्या होता है। वर्बल noun एक एक्शन होता है, जैसे एक्शन जैसे आपका मतलब बॉडी का, जैसे रखिए बॉडी से ये वर्बल noun का सब लग समझ लीजिए कि बॉडी से रिलेटेड है, तो which refer refers to as action, so this type of noun is known as verbal noun. मैंने सिंपली बस लिख दिया है कि जो आपकी बॉडी से कोई एक्शन ले ले, एक्टिंग आप कैसे करेंगे भाई, बॉडी से ही करेंगे। एक्शन आप कैसे करते हैं, कोई मूव करके या अपने बॉडी को हिला के आप कोई एक एक्शन करते हैं। बोटिंग, बोटिंग के लिए आप हाथ पैर हाथ की जरूरत पड़ेगी, बोट को आगे बढ़ाना पड़ेगा। ईटिंग आपको खा, ईटिंग के लिए आपको खाना मुंह से खाएंगे, ठीक है, तो आप ईटिंग हो गया, वो भी आपका एक एक्शन हो गया। जंपिंग, जंपिंग आपका कूदना, कैसे कूदेंगे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर, जैसे किसी तालाब में कूदना है तो आप पैरों से सीधे कूदेंगे। स्मोक, स्मोक आप स्मोकिंग सिगरेट वगैरह पीते हैं तो कैसे हाथ और मुंह का इस्तेमाल कर रहे हैं। टॉकिंग, मुंह से बात करते हैं। स्विमिंग, हाथ से तैरते हैं, हाथ और पैरों की मदद से तैरना शुरू करते हैं। पेंटिंग, हाथ से ही पेंटिंग बनेगी, ठीक है। शॉपिंग, शॉपिंग जब शॉपिंग कैसे होती है, शॉपिंग भाई हमें एक चीज़ नहीं पसंद आती है तो हम दूसरी जगह जाते हैं, तो वैसे हमारे शॉपिंग कहलाता है, उसमें भी कोई ना कोई एक्शन लग रहा है, तो जहाँ पर एक्शन की बात आ जाए वो समझ लीजिए हमारा वर्बल noun कहलाता है, ठीक है। तो एक और आपका noun आता है, वो मैंने इसमें नहीं बताया, एक और आपका मैं आपको ऐसे ही बता दूं, एक आता है आपका प्रॉपर noun. प्रॉपर noun आप वही समझ लीजिए जो सिंपल noun होता है वो हमारा प्रॉपर noun ही कहलाता है। जैसे noun is a name of person, place और अ थिंग, ठीक, तो वही आपका प्रॉपर noun कहलाता है। जैसे पर्सन किसी का नाम आ गया, पर्सन आ गया, रमेश, सुरेश, महेश, ये सब आपके पर्सन हो गए। पर्सन प्लेस, प्लेस मतलब ऑस्ट्रेलिया आ गया, इंडिया आ गया, अफगानिस्तान आ गया, चीन, भूटान, नेपाल, किसी देश का नाम आ गया, तो वहाँ पर भी प्रॉपर noun होगा, ठीक है। प्लेस किसी जगह का नाम आ गया, पर्सन, प्लेस और अ थिंग, कोई वस्तु का नाम आ गया, तो ये आपका क्या कहलाएगा, प्रॉपर noun. तो ये आपके क्या थे, सारे टाइप्स ऑफ noun थे। इनको आप अगर पढ़ लेंगे, इतना ही पढ़ लेंगे और मेरी वीडियो को देख लेंगे तो पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा।
आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। तो अगर आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, ताकि आप हमारे वीडियो को तुरंत देखें और सारी इन्फॉर्मेशन और नॉलेज ले सकें। ठीक है, कल मैं आपके लिए और रूल्स ऑफ noun लेके आऊँगा ताकि आपको noun के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूंगा। और noun को पढ़ाने के बाद मैं सारी चीज़ें बारी बारी से लेकर चलूँगा, noun, एडवर्ब, एडजेक्टिव, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ाऊँगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.